Hey guys, welcome back to another video. I am Kanika and you are reaching us through Unicom. So here I am with another preparation video for your test series. So, हम जानते हैं कि Unicom अपने Telegram चानल के दूँ एक free test series करणड़ करवा रहा है जिसमें अब तक आपके काफी सारे paper cover हो चुके हैं. अब तक हमने 5 paper वहाँ पे cover किये हैं और वो सारे papers आपको हमारे Telegram चानल पे available हैं. तो अगर अभी भी आपने वो जॉइन नहीं किया है और आप वहाँ पे test series का फायदा लेना चाह रहे हैं. अपको लगता है कि आप उसमें अच्छा गाल सकते हैं और अगर नहीं भी लगता है तो भी आप उस papers को जाके download करें और उन्हें जरूर चेक करें. उससे आपकी writing practice अच्छी होगी जो कि आप हमेशा कहते हैं कि मैं लोग को कैसे याद करना है, कैसे लिखना है उसमें आपको help मिलेगी. अगर आप चाहते हैं कि लोग की writing practice के लिए में special batch चालू करें तो आप नीचे comment section में ही जरूर बताईए कि आप लोग का बाहुबली बाच चालू करना चाहते हैं या नहीं और अगर आप उसे join करना चाहते हैं तो उसकी details के लिए आप नीचे comment कर सकते हैं. Okay, so this was regarding the writing practice जो हमारे पास है और साथ में अब हम नहीं बता रहे हैं कि यह preparation video क्यों और कैसे हैं आपके पास already एक preparation video आचुका है मंडे को और उसके बाद में आपके पास BCR के paper के लिए भी preparation video आचुकी हैं, right? So this is part 2 of your law, क्याने कि paper 2 के लिए part 2 of the preparation video है, चीक है? Confused मजोना, बहुत सारा 2 है यहांबे, paper number 2 law BCR का, जो test number 2 है, that is for the next 50% of the portion, उसका preparation video number 2 हमें आपे डिसकस कर रहे हैं. Preparation video number 1 का link में आपको उपर i button में दे रही हूँ, on the description box में भी, तो अगर वो आपसे miss हो गया है, तो आप उसे check कर सकते हैं, उसके according आप अब भी अपनी preparation कर सकते हैं, ठीक है? तो सबसे पहली बात जो हम बात करने वाले हैं, आज आपके पास में, already कुछ time निकल चुका है, हमने इस week को divide किया है, Monday, Tuesday, Wednesday, then we have Thursday, Friday, Saturday, ठीक है? और हमने Sunday को रखा है, division के लिए, तो हमने आपसे पहले भी कहा है, Monday, Tuesday को हमने sales of goods act किया है, Wednesday को हमने LLP complete किया है, यह चीज हम already cover कर चुके हैं, उसके बाद में हमें जाना है हमारे companies आपकी तरफ, यह भी आपको पता है, तो मैं यह उम्मीद करके चल रही हूँ कि आपने इन तो उनों को अच्छे से prepare कर लिया है, क्या preparation है कैसे है, वो हम उसे वीडियो में discuss कर चुके हैं, आप उसे जाके check कर सकते हैं, अगर अभी तक भी आपने यह दोनों chapters complete नहीं किये हैं, तो sufficient time है, अब आप उसे कोई revision ले लिजे, आपके पास में अभी Thursday और Friday का time है, तो पहले ह हम इस time को हमारा Companies Act को solve करने के लिए लेने वाले हैं, ठीक है, अब Companies Act का क्या weightage है, किस तरह से questions आते हैं, यह भी हमने पिछले वीडियो में देखा है, बट still हम एक बात और इसको देख लेते हैं, Companies Act जो है, उसमें आपके पास मुल्टिपल यूनिट्स नहीं है, पर उसका weightage है 13 मार्स का, यहाने कि quite a significant weightage है, जैसे आपके पार्टकर्शिफ एक में भी काफी यूनिट्स है, उनका weightage 16 मार्स है, Companies Act का weightage है 13 मार्स का, तो इसमें आपको focus बहुत अच्छे से करना है, उसके बाद में एक और point आता है, 6 मार्स के लिए आपके पास case study आती है, ठीक है, तो यह भी अगर आप अच्छे से prepare कर लेते हैं, क्योंकि सिर्फिक single unit है और इसको आप अगर दो दिन लेगे बहुत अच्छे से prepare कर लेते हैं, तो आपको बहुत help मिल जाएगी, correct, तो आपने कहा कि हमने एक दिन में 6 मार्स का case study बहुत अच्छे से कर लेना है, okay, तो हमारे पा सारी चीजें आप include कर सकते हैं, और इसको इस सरीके से divide कर सकते हैं, कि चार units इसमें basic बन जाती है, जैसे एक पार्ट होता है इसका definitions का, अगर हम और print को देते हैं चले, तो generally इसका unit 1 बनना चाहिए, correct, फिर second part आता है इसमें कि सरीके से registration होता है, तो आपके पास इसका एक portion हो होता है, fourth point जो आपका अच्छा ता point यहां बनता है, वो है आपका corporate whale theory, ठीक है, तो यह आपके पास में 4 major distinctions हैं, उसके अंदर major आपके division आप कर सकते हो, और इस तरीके से आप उन units को divide कर सकते हो, और इसमें जब हम बात करते हैं, कि 6 mark का case study कैसे बनता है, 6 mark का case study अभी तक ज याने कि इस portion में से भी निकाल सकते हैं, जो की बनता था आपके OPC के उपर, fine, but कुछ recent amendments के कारण इस question थोड़ा सा significant sales सा कम हो गया है, but क्यूंकि यह आपका एक important topic है, और इसमें amendment आये हैं, तो बहुत ज़्यादा chances बनते हैं, कि यह आपको paper में दिखाई दे, या तो आपको definition portion में दिखाई देगा, या फिर आप चाहें, तो case study portion में दिखाई दे सकता है, because इसमें changes आये हैं, और साथ साथ में एक और आपता important provision है, जिसमें change आया है, जो की है small company की destination, ठीक है, तो यह कुछ ऐसे definitions हैं, जहां पे amendments आये हैं, जिसमें changes आपको ध्यान में लखने हैं, तो इ is a really a big question, आपको यहां पे 6 to 7 marks के question में यह question देखने को मिलता है, fine, companies act में से 7 marks का question नहीं आता है, इसमें से एक बड़ा question आपका 6 marks का question रहेगा, जो की case study के basis पे आएगा, और बाकी का 7 marks इसका allocation रहेगा, वो आप छोटे-छोटे question में डिवाइड करते हो, क्योंकि 7 marks का सिर्फ एक ही question आता है, question number 2, और उसमें आपको companies act कभी नहीं पूछा गया है, तो इसमें छोटे-छोटे question है, जैसे कि आपका 4 marks का 1 question हो सकता है, 3 marks का 1 question हो सकता है, तो इस तरीके से आपके पास यह questions design होते हैं, तो 4, 3, 6, generally आपका यही एक तरीका होता है, जिसमें आपको companies act देखने को मिल रहा है, otherwise वो हो सकता है कि थोड़ा सा marks उपर निचे करके 6 plus 3 plus 3 यह ऐसा कुछ situation, दे, fine, तो यह जो 4 marks का question है, यह आपका generally definition portion में से निकलता है, जैसे कि OPC है, small company है, dominant company है, इस तरह से, okay, उसके अलावा आपके पास जो registration वाली formalities है, उन में से चोटा question बन सकता है, कभी स सारे steps एक साथ नहीं पूछे गए हैं, तो आप इस बात पर जादा confused ना हों कि मैं बहुत सारे steps हैं, या हमें याद नहीं हो रहा है, या हमें sequence याद नहीं रह रहा है, अगर sequence याद नहीं भी रह रहा है, तो भी it's fine, कोई रिक्तत की बात नहीं है, steps और forms यह आप ज़रूर याद करने हैं, कि किस तरीके से आपको एक company को incorporate करना होता है, fine, दें बात करते हैं, indoor management और corporate well, ये दोनों किसी भी condition में नहीं छोड़ने हैं, इसमें आपको इनके section number याद करने हैं, कंपल सरी हैं, second, इसके सारे examples पढ़ने हैं, कंपल सरी हैं, plus case law के नाम आपको याद होने चा आपको इनके नाम याद होने चाहिए, indoor management में आपके पास में तीन exception है, तो इसके total 4 case law है, turcan rule को मिला के, 3 exception को मिला के, ultra wireless में भी आपके पास में 2 case law है, corporate well में आपके पास में 5 case law है, यानि कम से कम, ये 8 से 9 case law, यानि कि आपको कम से कम 10 case law पूरी companies act में से याद होना, compulsory है, fine, case law वहां पे जरूर पूछा जाएगा आपका, fix है, इसमें से question आने वाला है, तो इसलिए it is important कि आप इसके case studies के जरूर ध्यान दें, ठीक है, एक और चीज जो बहुत ध्यान रखने वाली है, Companies Act के अंदर वो ये है, कि Companies Act जो है काफी बड़ा और extensive point है, और अब तक इसमें ब chances और increase हो जाते हैं, तो आप ICIP से भरोसा ना करें, और इस पे जरूर ध्यान दें कि आप किस तरीके से बड़ रहे हैं, fine, तो आपको छोड़ के कुछ में जाना है, बड़ ये जो points है, इनको बहुत अच्छे से prepare करना है, क्योंकि ये repeatedly देखे गए हैं, बहुत बार देखे ग आपका question बन जाता है, और उसमें से भी आपका case study बन सकता है, fine, clear है, तो I hope companies act कैसे करना है, वो समझ में आ गया है, कहां से करना है, as usual, जो हम हमेशा बताते हैं, वो ही चीज आपकी यहां पे फिर से applicable होगी, जब हम companies act की बात कर रहे हैं, companies act आपको करना है module में से, module के साथ मे आप लेंगे कुछ question आपके RTP, MTP, plus question paper जिसमें आपके suggested answers भी होंगे, right, तो ये चीजें आपको देखनी है, इसको आपको cover करना है, और module के back questions को lightly ना लें, वहाँ पे आपको बहुत अच्छी चीजे मिल जाती है, question कैसे आएगा, कैसे frame करना है, कैसे उसको लिखना है, वो च सीजें हो गई, आपके कहां से prepare करना है, fine, तो हम एक quick revision कर लेते हैं, किस तरीके से हमें prepare करना है, आप अप तक Monday, Tuesday, Wednesday में आप अपना 16 plus 5 marks का, यानि कि 21 marks सा paper cover कर चुके हैं, यहाँ पे आपने SOGA और LLP दोनों को खतम कर दिया है, अब आपके पास में आता है Thursday, Friday, जिसमें अपना Companies Act का 13 marks करने वाले हैं, clear है, उसके बाद में आपके पास बसता है Saturday और Sunday, so in case आपने अब तक इसको cover नहीं किया है, SOGA LLP को, तो वो आप Saturday को कर लेजिए, और अगर आपने इसको cover कर लिया है, तो extra questions और आपके जो doubts हैं, उसको आप यहाँ पे Saturday, Sunday को complete करके Monday के लिए ready र जाँगी, जिसमें आपका topic wise एक बात का अभ्यान रखेगा, Companies Act में भी आपका सारा chapter है topic wise, ना कि chapter या unit wise, chapter wise नहीं है, unit wise नहीं है, topic wise है, अगर आपको जिस topic में doubt है, आपके वाल उसी topic का video कोल के देखेंगे, और उसी topic के बारे में आप पढ़ रहे हैं, ताकि आपको किसी भ बात पर ध्यान देना है, और यहां पर आप कुछ पर काम करना है, fine, जो भी चीजे हैं, आपको जो भी material चाहिए, वो website पर available है, आप download कर सकते है, www.universeofcommerce.com से, website का link भी आपको नीचे description box में मिल जाएगा, और आप join कर सकते हैं, हमारा telegram channel, वहाँ पर आपको paper, suggested answers और हर चीज वहाँ available होगी, fine, evaluation video, जो आप paper लिख रहे हैं, उसके लिए भी आपके साथ में interaction किया जाएगा, live box से बात करेंगे हम लोग आके, तो आपके कोई भी doubts हैं, कोई भी queries हैं, आप नीचे comment section में ज़रूर बताएं, और साथ-साथ में आपके पास में अगर किसी भी तरह का issue create हो आपको writing कैसा, आप improvement हुआ है, नहीं हुआ है, पिछले paper से आपको कुछ help ने ली है, और आप आने वाले papers में क्या expect कर रहे हैं, अपने आप से वो भी आप निचे हमाई साथ शेयर कर सकते हैं, ताकि हमें पता चले कि क्या वाकई में papers आपको help कर रहे हैं या नहीं, okay, and as usual, आपके पास नहीं affirmative message होना चाहिए, कि हम इस बार clear करने वाले हैं, है न, correct, तो हम इन सब चीजों को ध्यान रखेंगे, आप Companies Act, Sales of Goods Act, or LLP Act, अगर इस week में complete करके paper दे रहे हैं, आपका course complete हो जाएगा, right, फिर उसके बाद next week में हमें पूरा course एक साथ में revise करना है, for the third paper, okay, I next 50% portion हम इस बार test ले रहे हैं, और एक और 100% portion का test होगा, जो हमारा next round में complete होगा, fine, clear for all, तो यह हमारा पूरा schedule है, इस तरीके से आपको खाम करना है, and I hope कि आप बहुत अच्छे से prepare करें, all the best for your test, and all the best for your exams and preparation, I will see you again in the next evaluation video, till then, keep preparing, and stay healthy, be happy, bye-bye.